तो जिंदगी में हार तब नहीं होती, जिंदगी में हार तब नहीं होती जब आप हारते हैं। हार तो तब होती है जब आप हार मान लेते हैं। इसी साथ आपका dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है प्यारे दोस्तों। हम बात कर रहे हैं भारत राजस्थान के इतिहास की। राजस्थान के इतिहास के अंतर्गत हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था प्यारे दोस्तों, और आज उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं। और उसी को आगे बढ़ाते हुए कहा जाता है क्या पढ़ रहे थे, मारवाड़ का इतिहास पढ़ रहे थे। क्या पढ़ रहे थे प्यारे दोस्तों? मारवाड़ के इतिहास के बारे में चर्चाएं कर रहे थे। मारवाड़ के इतिहास के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ लिया था और उसी कड़ी को अब आगे बढ़ाते हैं प्यारे दोस्तों। कहाँ से प्रारंभ करते हैं, ठीक है, एक बार जोश और जुनून के साथ जुड़ जाइए और लगे रहिए dj sir classes के साथ। प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे थे राव गांगा की। किसकी बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों? राव गांगा की। राव गांगा की बात कर रहे थे। राव जोधा तक हमने पढ़ लिया था, राव गांगा की आज बात करने वाले हैं प्यारे दोस्तों। राव जोधा के बाद कोई विशेष बड़ा शासक होता नहीं है। सातल देव हुआ, सातल देव के बाद सुआ हुआ, सुआ के बाद अब आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं राव गांगा। और राव गांगा का जो शासनकाल माना जाता है प्यारे दोस्तों, इसका जो शासनकाल माना जाता है 1515 से लेकर 1531 तक माना जाता है। कई जगह 32 भी मिलेगा आपको, तो इससे घबराना नहीं है। 1515 से लगाकर 1531 या 1532 तक इसका शासनकाल माना जाता है। ये राव गांगा की चर्चाएं कर रहे हैं प्यारे दोस्तों। राव गांगा और राव गांगा के बारे में बात करें तो इसके बारे में क्या क्या जानकारियां हमें प्राप्त होती है, चर्चाएं करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों। सबसे पहले तो बात करें तो राव गांगा जो है, राव गांगा का पुत्र था मालदेव। मालदेव इसकी हत्या करेगा बाद में। चलो सबसे पहले हम बात करते हैं राव गांगा। राव गांगा की बात करें तो आपको पता है कि खानवा का युद्ध हुआ था। खानवा का युद्ध में आपको पता है कि भारत जो राजस्थान का यानी कि मेवाड़ का जो शासक था सांगा था, सांगा की ओर से लड़ने के लिए इसने अपने पुत्र मालदेव को भेजा को भेजा था भाई। इसने अपने पुत्र खानवा के युद्ध में किसको भेजा था? 1527 में। खानवा का युद्ध कितना कब हुआ? 17 मार्च 1527। 1527 को खानवा के युद्ध में, किसमें? खानवा, खानवा के युद्ध। और खानवा के युद्ध में किसको भेजा था भाई? अपने पुत्र को भेजा था मालदेव को भाग लेने के लिए। पुत्र मालदेव को भेजा था। किसको भेजा था भाई? मालदेव को भेजा था। मालदेव, मालदेव को भेजा, ठीक है। कहां पर? खानवा के युद्ध में मालदेव को भेजा था। किसकी ओर से लड़ने के लिए? सांगा की ओर से लड़ने के लिए। किसकी ओर से लड़ने के लिए? सांगा की ओर से, ठीक है। सांगा की ओर से लड़ने के लिए किसको भेजा था भाई? बाबर के खिलाफ सांगा की ओर से लड़ने के लिए खानवा के युद्ध में राव गांगा ने मालदेव को भेजा, ठीक है।
और बात करें, नेक्स्ट बात करें तो कहा जाता है कि इसके बारे में जो इसकी चर्चाएं करें तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों ये सेवकी का युद्ध होता है। क्या होता है? इस समय सेवकी का युद्ध होता है। कौन सा युद्ध होता है? सेवकी का युद्ध। कौन सा? सेवकी। और सेवकी का युद्ध, सेवकी का युद्ध होता है और सेवकी के युद्ध में ये भाग लेता है। किस किस के मध्य होता है प्यारे दोस्तों ये जो युद्ध होता है? देखिएगा सेवकी का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में होता है। कब होता है भाई? पंद्रह सौ पंद्रह सौ उनतीस में होता है। ये का किस किस के बीच होता है? नागौर के शासक दौलत खां, नागौर के शासक दौलत खां और मालदेव इसके के बीच, राव गांगा के बीच होता है। राव गांगा कहा जाता है कि इसके आमने सामने होते हैं और राव गांगा का जो साथ देने के लिए आता है कौन आता है भाई? राव जेतसी, जो बीकानेर का शासक हुआ करता था। कहाँ का शासक हुआ करता था? राव जेतसी। तो ये किस किस के बीच होता था भाई? सेवकी का युद्ध। और सेवकी के युद्ध की बात करें तो प्यारे दोस्तों एक तरफ तो राव गांगा, राव गांगा वर्सेज कौन? नागौर का दौलत खां, दौलत खां। और दौलत खां का साथ देने के लिए कौन आता है? इसका इसी राव गांगा का जो कहा जाता है कि राव गांगा का चाचा था जिसका नाम था राव शेखा। ये राव गांगा का चाचा था और ये राव शेखा इसका साथ देता है। राव शेखा, राव शेखा इसका साथ देता है। ये गांगा का चाचा था, गांगा का चाचा था, ठीक है। राव गांगा का क्या लगता था? ये चाचा लगता था। इसका साथ देता है दौलत खान लोधी का, दौलत खान का साथ देता है। और इधर से इसका साथ देने के लिए कौन आता है? जेतसी। कौन आता है? राव जेतसी। और राव जेतसी कहाँ का शासक था? ये बीकानेर का। कहाँ का था? ये बीकानेर का, बीकानेर का शासक था प्यारे दोस्तों। राव जेतसी इसका साथ देता है। राव जेतसी साथ देने के पश्चात ये इस युद्ध में कौन विजयी हो जाता है? इस युद्ध में विजयी हो जाता है कौन? यहाँ पर ये युद्ध जीत जाता है। कौन जीत जाता है? राव गांगा इस युद्ध को जीत जाता है। जीत जाने के पश्चात कहा जाता है राम गांगा विजय हो जाता है। विजय हो जाने के पश्चात इसका युद्ध में यहाँ पर अधिकार हो जाता है। अधिकार हो जाने के पश्चात क्या कंडीशन होती है प्यारे दोस्तों? इस सेवकी के युद्ध में ये विजय प्राप्त कर लेता है। सेवकी के युद्ध में विजय प्राप्त कर लेने के पश्चात कहा जाता है कि राव ये एक ज्यादा ओजस्वी या फिर कहे कि विस्तारवादी शासक नहीं था, शांत शांत प्रवृत्ति का व्यक्ति था। इससे कहा जाता था कि इसके अंतिम समय तक कहा जाता है कि मारवाड़ में दो ही परगने बचे थे। कोई भी लड़ने आता था तो ये कहता था जा तेरे को माफ किया और तू जा कि तेरे, कहा जाता है कि इस तरीके से ये सत्ता का विकेंद्रीकरण यानी कि सत्ता को किसी के हाथों में सौंपने को तैयार होता था। और जब इस तरीके का ने प्रभाव देखा किसने? मालदेव ने। तो मालदेव इसको क्या करता है, एक दिन कि कहाँ बैठा था? ऊपर किले के ऊपर बैठा था, ऐसे महल के ऊपर बैठा था, ये झरोके में यहाँ पर बैठा है और झरोके में कौन बैठा है? ये ये गांगा बैठा है और इधर से मालदेव आता है। कौन आता है? मालदेव। और मालदेव आता है तो इसको धक्का दे देता है, ये महल से नीचे आ जाता है। नीचे आ जाने के पश्चात इसकी क्या हो जाती है भाई? यहाँ पर इसकी मृत्यु हो जाती है। किस मृत्यु हो जाती है? ये राव गांगा की मृत्यु हो जाती है। अर्थात इसका पुत्र मालदेव उसको मार देता है। मालदेव मालदेव के द्वारा इसकी क्या कर दी जाती है? हत्या कर दी जाती है। और हत्या कर देने के बाद मालदेव को प्रथम मारवाड़ का प्रथम पितृहंता शासक कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? मारवाड़ का प्रथम पितृहंता शासक किसको कहा जाता है? राव मालदेव को कहा जाता है। तो राव मालदेव किसकी? राव गांगा की हत्या कर देता है पंद्रह सौ इकतीस में। पंद्रह सौ इकतीस में, पंद्रह सौ इकतीस ईस्वी में राव मालदेव मालदेव राव गांगा की, राव गांगा इसका बेटा था ये। मालदेव कौन था? इसका बेटा था ये राव गांगा। राव मालदेव अपने पिता अपने पिता राव गांगा की हत्या कर देता है। हत्या करता है। काफी सारे इतिहासकार मानते हैं कि इसने जाकर पैर छुए थे, पैर छुए थे और पैर ऐसे करके छुए और कहा जाता है कि वो उधर देख रहा था झरोखे से और झरोखे से उसने सोचा कि क्या आ गया टच होके, तो कहा जाता है कि ऐसे किसी वो बौखलाया, बौखला के ऐसे वहाँ गिर गया। ऐसे भी मालदेव जी ऐसे ही कहते हैं, मैंने तो जाकर उसके आशीर्वाद लिया था, आशीर्वाद लेने के पश्चात पता नहीं आशीर्वाद लिया था या टांगड़े पकड़ के किया था, ये किसी को पता नहीं है भाई। और यहाँ से क्या होता है कि इसकी मार देता है, हत्या कर दी जाती है। किस राव गांगा की हत्या कर दी जाती है। राव हत्या कर देने के साथ अब शासक कौन बनेगा? मालदेव को, मालदेव को मारवाड़ का, मारवाड़ का प्रथम पितृहंता, पितृहंता शासक कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? प्रथम पितृहंता शासक कहते हैं मालदेव को। किसको कहते हैं? मालदेव को प्रथम शासक कहते हैं। कहा जाता है कि मालदेव को मार देता है, अपने पिता को मार देता है, इसका क्या कहा जाता है? मालदेव को प्रथम पितृहंता शासक माना जाता है। जोधपुर में राव गांगा के द्वारा कहा जाता है कि किसका निर्माण? गंग श्याम मंदिर का निर्माण करवाया जाता है। का निर्माण करवाया जाता है? गंग श्याम मंदिर का निर्माण करवाया जाता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो गंग श्याम मंदिर का निर्माण, गंग श्याम मंदिर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? राव गांगा के द्वारा, राव गांगा द्वारा निर्माण। ठीक है, ये काम करवाता है भाई राव गांगा, एक मंदिर बनवा जाता है, गंगा श्याम मंदिर बनवा जाता है, इसके द्वारा बनवाया गया है, राव गांगा के द्वारा बनवाया जाता है। और गांगा के द्वारा बनवाने के पश्चात इसको मार दिया जाता है। मार देने के पश्चात क्या कंडीशन, ठीक है, क्या कर दी जाती है, प्रथम पितृ शासक कहलाता है कौन? राव मालदेव। अब जो शासक बन जाए प्यारे दोस्तों, यहाँ पर राव मालदेव शासक बन, कौन बन जाता है? राव मालदेव शासक बनेगा। अब चलेगा, बात करते हैं राव मालदेव। राव मालदेव शासक बनता है और राव मालदेव पंद्रह सौ इकतीस में अपने पिता की हत्या के पश्चात ये शासक बन जाता है। पंद्रह सौ इकतीस से लेकर पंद्रह सौ बासठ तक ये शासन करता है। कहाँ तक करता है भाई? पंद्रह सौ इकतीस से लेकर पंद्रह सौ बासठ तक शासन करता है। ठीक है, चलिएगा, पंद्रह सौ इकतीस से लेकर राव मालदेव शासक बन जाता है। और शासक बना जब, इसकी सबसे पहले कहा जाता है ये शासक बना तो उस समय मारवाड़ में, यानी कि मारवाड़ में दो ही परगने बचे। कितने परगने बचे हुए? दो ही परगने बचे थे, एक सोजत और एक जो सोजत पाली में पड़ता है, वर्तमान में तो पाली में आता है प्यारे दोस्तों, एक जोधपुर। ये दो ही परगने बचे हुए थे, बाकी के सारे क्षेत्र को ये राव गांगा हार जाता है या किसी न किसी प्रकार से खो बैठता है, और ये दो ही परगने राव बचे हुए थे पास, ठीक है, एक तो जोधपुर यानी मंडोर वाला क्षेत्र और एक ये सोजत वाला क्षेत्र। ये अपना राज्याभिषेक कहाँ पर करवाता है? ये अपना राज्याभिषेक कहाँ करवाता है? ये सोजत में करवाता है। क्या? राज्याभिषेक, राज्य राज्याभिषेक ये कहाँ पर करवाता जाता है? सो, सोजत में। कहाँ पर करवाता है? सोजत। सोजत कहाँ पर पड़ता है? पाली में पड़ता है। वर्तमान में कहाँ पड़ता है? सोजत पाली में पड़ता है। कहाँ पड़ता है भाई? सोजत पाली में पड़ता है। तो ये सोजत पाली में ये अपना राज्याभिषेक पंद्रह सौ पंद्रह सौ इकतीस में इसका राज्याभिषेक होता है सोजत पाली में। ये मारवाड़ का सबसे प्रतापी शासक माना जाता है। ठीक है, इसका राज्याभिषेक हुआ उस समय इसके पास दो ही परगने थे। कितने परगने थे? दो परगने थे। कितने परगने थे? दो परगने थे भाई। राज्याभिषेक के समय कितने परगने थे? दो परगने थे। एक तो सोजत, कौन सा था? एक तो सोजत और एक जोधपुर। एक कौन सा था? जोधपुर। जोधपुर या फिर मंडोर क्षेत्र वाला जो क्षेत्र है वो के अधिकार में थे। ठीक है, ये दो परगने इसके पास हुआ करते थे जब इसका राज्याभिषेक होता है। अब क्या क्या कहा जाता है इसके लिए देखिएगा, सुनिए ध्यान से।
यहाँ पर बात करें तो इसे बावन युद्धों का विजेता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बावन युद्धों का विजेता कहा जाता है। बावन युद्धों का विजेता कहा जाता है। युद्धों का विजेता कहा जाता है। बावन युद्धों का विजेता कहा जाता है। अट्ठावन परगनों का विजेता कहा जाता है। अट्ठावन परगनों का विजेता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अट्ठावन परगनों का विजेता कहा जाता है। इसे हसमत वाला बादशाह कहा जाता है। हसमत, हसमत वाला बादशाह कहा जाता है। हसमत वाला बादशाह कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? हसमत वाला बादशाह कहा जाता है। इसको मालदेव के बारे में बात करें, इसे बावन युद्धों का विजेता कहा जाता है, इसे अट्ठावन परगनों का विजेता कहा जाता है और कहा जाता है इसे हसमत वाला बादशाह कहा जाता है। इसे उत्तर भारत का महान पुरुषार्थी शासक कहा जाता है। उत्तर भारत का महान पुरुषार्थी शासक, उत्तर, उत्तर भारत, उत्तर भारत का महान, उत्तर भारत का महान, महान पुरुषार्थी शासक, महान पुरुषार्थी, महान पुरुषार्थी, महान पुरुषार्थी शासक कहा जाता है, शासक कहा जाता है। उत्तरी भारत का महान पुरुषार्थी शासक भी इसी को कहा जाता है। ये सारी जानकारियां हमें किसके बारे में जानकारी मिलती है भाई? इसी के बारे में जानकारी। ये बदायूनी द्वारा कहा और ये फारसी, ये किसके द्वारा? हसमत वाला बादशाह फारसी इतिहासकार द्वारा, फारसी, फारसी इतिहासकारों द्वारा कहा गया, फारसी इतिहासकारों द्वारा, इतिहासकारों द्वारा, ठीक है। और ये जो महान पुरुषार्थी शासक है ये बदायूनी द्वारा, बदायूनी द्वारा कहा गया, के द्वारा कहा गया अभी बदायूनी द्वारा। ये मारवाड़ का सबसे प्रतापी शासक माना जाता है। मारवाड़ का, मारवाड़ का प्रथम सबसे प्रतापी शासक, सबसे प्रतापी शासक माना जाता है, शासक था, ठीक है। मारवाड़ का सबसे प्रथम सबसे प्रतापी शासक माना जाता है, सबसे तेज शासक माना जाता है प्यारे दोस्तों। और कहा जाता है कि इसे और क्या कहते हैं, हिंदू बादशाह भी कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? और हिंदू बादशाह, हिंदू बादशाह, हिंदू बादशाह भी कहा जाता है। ये सारे नाम किसके? ये मारवाड़ अर्थात मालदेव के नाम थे। ये सारे नाम किसके बारे में? ये मालदेव के नाम बारे में नाम मिलते हैं। सारे नाम मालदेव के लिए प्रयोग में लिए जाते हैं। हसमत वाला बादशाह कहा जाता है। अर्थात ये जब शासक बना या राज्य राज्याभिषेक हुआ तो इसके पास दो परगने थे। कितने परगने थे भाई? दो ही परगने हुआ करते थे। ये दो परगनों से लेकर अपनी यात्रा प्रारंभ करता है, यहाँ से लेकर, और बावन युद्धों में, कितने युद्धों में भाई? बावन युद्धों में अट्ठावन परगनों को जीत लेता है। दो अर्थात पचास परगने खुद अपने दम पर जीतता है। इस कारण इसे अट्ठावन परगनों का विजेता कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? अट्ठावन। हसमत वाला बादशाह कहा जाता है। हसमत वाला बादशाह कहा जाता, उत्तर भारत का पुरुषार्थी शासक कहा जाता, उत्तर भारत का क्या कहा जाता? उत्तर भारत का पुरुषार्थी शासक कहा जाता और हिंदू बादशाह कहा जाता है। ये सारे नाम इसके लिए प्रयोग किया जाता है, ये सारे नाम अर्थात मालदेव के लिए प्रयोग लिए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं और क्या क्या जानकारियां मिलती है इसकी। विजयों की जानकारी प्राप्त करें तो इसकी जो विजय है अलग अलग स्थानों पर अलग अलग प्रकार से देखने को मिलती है। चलिएगा चलेगा नेक्स्ट चलिएगा। यहाँ पर जो जिक्र करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, यहाँ पर एक द्वारा आप, आपका राजस्थान। चलिएगा, चलिए ध्यान देते हैं यहाँ पर। तो ये कहाँ कहाँ पर विजय प्राप्त करता है, इस किस तरीके से विजय प्राप्त करता है, स्पष्ट नहीं दिखा आपको, तो हटा दो। चलिए का बात करते हैं कहाँ कहाँ विजय प्राप्त करता है ये। सबसे पहले इसकी विजय उल्लेख करते हैं। चलिए इसकी विजय, मालदेव की विजय, मालदेव की विजय, मालदेव की विजयों का जिक्र कर रहे हैं। कहाँ कहाँ जीतता है ये, देखिए सबसे पहले ये कहाँ कहाँ पर ये प्राप्त करता है भाई, अलग अलग स्थानों पर, सारे क्षेत्रों पर। जालोर को जीतता है, देखिए यहाँ से नीचे से चलते हैं। सबसे पहले ये जालोर, जालोर पर विजय प्राप्त करता है। किस पर? जालोर पर विजय प्राप्त करता है। सिवाना पर विजय प्राप्त करता है, पर करता है, सिवाना पर विजय प्राप्त करता है। जैसलमेर कहाँ पर विजय प्राप्त करता है? जैसलमेर में विजय प्राप्त करता है, जैसलमेर में विजय प्राप्त करता है। बीकानेर में विजय प्राप्त करता है, बीकानेर में विजय प्राप्त करता है। इधर से बात करें तो पाली में, पाली में कौन सा शामेल का युद्ध होता है? कौन सा युद्ध होता है यहाँ पर? पाली में, पाली में गिरी शामेल का युद्ध होता है, ठीक है। और बात करें, कहा जाता है कि प्यारे दोस्तों ये चारों ओर नागौर में विजय प्राप्त करता है। नागौर, नागौर यहाँ पर पड़ता है, किसमें? नागौर में विजय प्राप्त करता है, प्राप्त करता है, नागौर में विजय प्राप्त करता है। नागौर में ही मेड़ता पर विजय प्राप्त करता है, पर मेड़ता पर विजय प्राप्त करता है। ये सारे क्षेत्रों पर विजय प्राप्त करने का कार्य कौन करता है भाई? मालदेव प्राप्त करता है। और किस किस कहीं पे अलग अलग समय पे कहा जाता है कि सबसे पहले नागौर पर 1533 में विजय प्राप्त करता है, मेड़ता पर 1542 में विजय प्राप्त करता है, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ तैंतीस, पंद्रह सौ तैंतीस में नागौर पर विजय प्राप्त करता है, 1542 में इस पर, 1542 में मेड़ता पर विजय प्राप्त करता है। गिरी शामेल का युद्ध है जो 1544 में होता है, 1544 में गिरी शामेल का युद्ध, गिरी शामेल का युद्ध, शामेल, गिरी शामेल का युद्ध कब होता है? 1544 में हो जाता है। उसके पश्चात पंद्रह सौ उनचालीस, पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में ये पर जालोर पर प्राप्त करता है विजय, पर प्राप्त करता है भाई पंद्रह सौ उनचालीस में ये जालोर पर विजय प्राप्त करता है और 1538 में सिवाना पर करता है और 1536 में कहा जाता है, ठीक है, पंद्रह सौ उनचालीस, पंद्रह सौ उनचालीस में किस पर? जालोर पर। पंद्रह सौ अड़तीस, पंद्रह सौ अड़तीस में किस पर? सिवाना पर। 1536 में किस पर? 1536 में कहा जाता है ये जैसलमेर पर प्राप्त करने के लिए जाता है, लेकिन कहा जाता है कि यहाँ पर, यहाँ का शासक जैसलमेर का शासक था लूणकरण, उससे उसकी बेटी का विवाह कर देता है उमादे का, और विवाह करके वापस आ जाता है। 1541 में ये पाइबा का युद्ध होता है यहाँ पर बीकानेर में, कहाँ कौन सा? 1541 में। इस तरीके से ये सारे क्षेत्रों पर विजय प्राप्त करता है, ठीक है। यहाँ का मेड़ता का जो शासक माना जाता है वीरमदेव था। कौन था भाई? मेड़ता का शासक इस समय वीरमदेव था। कौन था? मेड़ता के शासक वीरमदेव पर विजय प्राप्त करता है। किस पर? वीरमदेव पर, वीरमदेव पर विजय प्राप्त करता है। नागौर के कौन था? नागौर का, नागौर का दौलत खां, नागौर का दौलत खां, दौलत खां, नागौर का कौन था भाई? दौलत खां पर विजय प्राप्त करता है। और गिरी सुमेल का युद्ध तो हम चर्चाएं करेंगे अभी। और बीकानेर का राव जेतसी था। कौन था? राव जेतसी। राव जेतसी को ये मौत के घाट उतार देता है और राव जेतसी को पाहिबा के युद्ध में मौत के घाट उतारेगा और मौत के घाट उतार देने के बाद इसका पुत्र कल्याणमल, कौन? इसका पुत्र, इसका पुत्र कौन? कल्याणमल। कौन प्यारे दोस्तों? कल्याणमल।
कल्याणमल कहाँ पर चला जाएगा? इसका पुत्र कल्याणमल जो चला जाएगा कहाँ पर? शेरशाह सूरी की शरण, शरण में चला जाएगा, शेरशाह की शरण में चला जाएगा। कहाँ चला जाता है ये? और इधर से वीरमदेव भी कहाँ चला जाता है? इससे पराजित होने के बाद ये वीरमदेव भी शेरशाह की शरण में चला जाता है। कहाँ पर चला जाता है? शेरशाह की शरण में चला जाता है, शेरशाह सूरी की शरण में चला जाता है। ये दोनों, एक तो राव जेतसी का पुत्र कल्याणमल और एक वीरमदेव जो शेरशाह की शरण में चले जाते हैं, दोनों को दोनों ये मेड़ता के युद्ध में पराजित होता है। और ये राव जेतसी कहा जाता है कि यहाँ का लूणकरण, यहाँ का जैसलमेर का कौन था? लूणकरण। कौन था भाई? लूणकरण। और लूणकरण कहा जाता है ये अपनी पुत्री, इसकी पुत्री थी, इसकी पुत्री थी और इसकी पुत्री कौन थी? उमादे। इसकी पुत्री कौन थी? उमादे। कौन थी? उमादे। उमादे का किसके साथ विवाह कर देता है ये? इस उमादे का क्या कर देता है? विवाह कर देता है। किसके साथ विवाह कर देता है? ये मालदेव के साथ। किसके साथ? मालदेव से विवाह कर देता है। और यहाँ से ये यही उमादे है जो बाद में जाकर रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध होती है। के नाम से प्रसिद्ध होती है भाई? ये रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध होती है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा और बात करें तो आ जाता है कि यहाँ पर मेवाड़, मेवाड़ में ये विक्रमादित्य की सहायता करता है, उदय सिंह की सहायता करता है। मेवाड़ की बात करें किसकी? मेवाड़ की। मेवाड़ में ये किसकी सहायता करता है? मेवाड़ में ये विक्रमादित्य की सहायता करता है। एक तो किसकी करता है? विक्रमादित्य, विक्रमादित्य दित्य की सहायता करता है। क्या करता है? सहायता करता है। सहायता किसके द्वारा खिलाफ करता है? ये बहादुर शाह गुजरात का जो, सॉरी मालवा का जो गुजरात जो बहादुर शाह के द्वारा आक्रमण किया गया था, किसके ऊपर? इसके ऊपर विक्रमादित्य के ऊपर आक्रमण किया गया था। और उस समय बहादुर शाह के विरुद्ध ये अपनी सहायता करता है, विक्रमादित्य की सहायता करने के लिए मेवाड़ के शासक के। और बात करें तो कहा जाता है कि ये बनवीर के खिलाफ उदय सिंह की सहायता करता है। किसके सहायता करता है? उदय सिंह की भी सहायता करता है। मेवाड़ के उदय सिंह की क्या करता है? उदय सिंह की भी सहायता करता है। किसकी सहायता करता है? सहायता के लिए जाता है। इन युद्धों में तो ये इसकी सहायता करता है। मेवाड़ में की बात करें तो मेवाड़ का विक्रमादित्य और उदय सिंह की ये सहायता करता है। तो इसके बहादुर शाह के खिलाफ, किसके खिलाफ भाई? बहादुर शाह के खिलाफ सहायता करता है। इसमें तो इसमें यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर बहादुर शाह के खिलाफ सहायता करता है। यहाँ पर तो बहादुर शाह, कौन? बहादुर शाह, बहादुर शाह के खिलाफ सहायता करता है। और इस समय कहा जाता है कि बनवीर, बनवीर के आक्रमण करता है। कौन सा आक्रमण करता है? बनवीर के विरुद्ध ये सहायता करता है। सहायता करता है किसके विरुद्ध भाई? बनवीर, बनवीर, बनवीर के विरुद्ध, के विरुद्ध ये सहायता करता है, ठीक है। तो इसमें दोनों में ये सहायता करता है। कौन? मालदेव इसकी सहायता करता है। उदयपुर यानी कि मेवाड़ के साथ इसके साथ अच्छे संबंध थे, लेकिन बाद में ये संबंध बिगड़ जाते हैं। बिगड़ जाने के का भी कारण देखेंगे भाई। तो ये सारे के सारे क्षेत्रों में ये युद्ध करता है, आक्रमण करता है, किस किस प्रकार से कहाँ कहाँ पर क्षेत्रों को जीतता है। जैसलमेर के लूणकरण की पुत्री उमादेव से क्या कर लेता है? ये विवाह कर लेता है मालदेव, ठीक है।
उमादेव का विवाह कर दिया कर दिया जाता है। दोनों के बीच में क्या कर दिया जाता है, इन दोनों का क्या कर दिया जाता है, विवाह हो जाता है भाई, का विवाह हो जाता है। और ये पाइबा का युद्ध होता है, कौन सा? पाइबा का युद्ध, कौन सा? पाइबा का युद्ध, पाइबा का युद्ध होता है जो किस किस के बीच होता है, राव जेतसी और मालदेव के बीच होता है पंद्रह सौ इकतालीस में। पंद्रह सौ इकतालीस में ये दोनों युद्ध होते हैं। युद्ध हो जाने के पश्चात मालदेव कहा जाता है कि यहाँ पर बीकानेर पर अधिकार कर देता है और जैसे होता है भाई, ये सारी चर्चाएं आगे करेंगे, एक एक के बारे में हम नेक्स्ट अभी चर्चाएं करने जा रहे हैं, ठीक है। जालोर का सिकंदर खां को पराजित करता है। यहाँ पर बात करें तो यहाँ के शासकों का और नाम लिख देता हूँ मैं। जालोर का कौन था भाई? सिकंदर खां। कौन था? सिकंदर खां। और सिकंदर खां को क्या करता है? ये पराजित करता है। क्या करता है? पराजित करता है, ठीक है। सिकंदर खां को पराजित करता है। सिवाना का कौन था भाई? डूंगर सिंह। कौन था भाई? डूंगर सिंह या डूंगर सिंह को पराजित कर देता है, ठीक है। कब? पंद्रह सौ अड़तीस में। डूंगर सिंह, डूंगर सिंह, ठीक है। डूंगर सिंह था सिवाना का शासक कौन था? डूंगर सिंह। जालोर का शासक था सिकंदर खां, नागौर का शासक था दौलत खां, और वीरमदेव खां का शासक था मेड़ता का। और इन सारे में इस प्रकार से ये इनको शासकों को पराजित करता है और इन सारे क्षेत्रों पर अधिकार करने का कार्य कौन करता है? मालदेव। चलिए और बात करते हैं और चर्चाएं करते हैं। सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों मुख्य मुख्य युद्धों के जिक्र कर ले। और इसका जो प्रथम सैनिक अभियान माना जाता है वो वीरा सिंगल के सिंधल के खिलाफ कहा जाता है। भद्राजून, भद्राजून के वीरा सिंधल को पराजित करता है ये पंद्रह सौ बत्तीस में। कब करता है भाई? भद्राजून के वीरा सिंधल को पराजित करता है। ये क्या चलिएगा, भद्राजून ये भी लिख लेना, ध्यान रख लेना यहाँ पर भद्राजून। और भद्राजून कब? पंद्रह सौ बत्तीस। ये प्रथम अभियान माना जाता है इसका। क्या? क्या? प्रथम अभियान, प्रथम अभियान माना जाता है इसका। किसका? मालदेव का। और यहाँ का जो शासक था इस समय, इस समय शासक था यहाँ का कौन था भाई? इस समय वीरा सिंदल, वीरा सिंगल, वीरा सिंदल यहाँ का शासक था, तो पराजित करता है भद्राजून को। और इसके बाद ये अलग अलग स्थानों पर ये क्या कर लेता है भाई, अधिकार जता लेता है, अधिकार क्षेत्र बना लेता है। और इसी तरीके से ज्ञान माना जाता है। ये जालोर में पड़ता है भाई भद्राजून। कहाँ पर पड़ता है? ये जालोर में पड़ता है। भद्राजून कहाँ पर पड़ता है? जालोर में पड़ता है। ये ये वाला जालोर, यहीं पर भद्राजून पड़ता है। तो ये इन क्षेत्रों पर अधिकार कर लेता है। कौन कर लेता है? मालदेव कर लेता है। और देखिए अब आगे चर्चाएं कर, देखिए क्या कंडीशन होती है। सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, किसकी बात करने जा रहे हैं? पाइबा के लिए।
पाएबा या साइबा का युद्ध, पाइबा या साइबा का युद्ध पंद्रह सौ चालीस किस किस के बीच में होता है प्यारे दोस्तों, ये विशेष ध्यान रखना है आपको। चलिएगा यहाँ पर बात करें पाइबा या साइबा का युद्ध, ये लड़ा जाता है प्यारे दोस्तों राव जेतसी कहाँ का, बीकानेर। बीकानेर का शासक राव जेतसी का पुत्र था कौन भाई, अभी बात की हमने, कल्याण मल का पुत्र कौन था, कल्याणमल वर्सेज राव मालदेव, राव मालदेव। ठीक है, जहां पर इस युद्ध में किसकी विजय हो जाती है, इस युद्ध में हो जाती है विजय की राव मालदेव का सेनापति था, सेनापति कुप्पा था, कुप्पा। ठीक है, सेनापति की बात करें कुप्पा, और इसमें किसकी विजय होती है, विजय हो जाती है। ये विजय हो जाने के पश्चात बीकानेर का प्रशासक, बीकानेर का प्रशासक को नियुक्त करता है, कुप्पा को नियुक्त कर देता है, को नियुक्त कर देता है, कुप्पा को नियुक्त कर देता है। बीकानेर का प्रशासक किसको नियुक्त कर देता है भी, ये बीकानेर का प्रशासक पर विजय कर लेता है। विजय कर लेने के पश्चात यहाँ पर बीकानेर का प्रशासक किसको कर देता है, यहाँ पर कूपा को नियुक्त कर देता है। अपने प्रधान सेनापति किसको, कूपा को नियुक्त कर देता है। इसमें मालदेव विजय इस युद्ध में मालदेव की विजय होती है। मालदेव की विजय हो जाने के पश्चात यहाँ पर कूपा को यहाँ का क्या नियुक्त कर देता है, प्रशासक नियुक्त कर देता है। प्रशासक कर देने के पश्चात अब क्या कंडीशन होती है, उधर जो है इसका पुत्र कल्याणमल, इसका पुत्र कल्याणमल कहाँ चला जाता है प्यारे दोस्तों, ये कल्याणमल इसकी शेरशाह सूरी की शरण में चला जाता है। राव जेतसी का पुत्र ये कल्याणमल कहाँ चला जाता है, ये शेर शाह सूरी की शरण में चला जाता है। ठीक है, कौन, कल्याणमल, कल्याणमल शेरशाह सूरी की शरण में चला जाता है। ठीक है, याद रह जाएगा। और बात करें यहाँ पर नेक्स्ट बात करें हीराबाड़ी का युद्ध, हीराबाड़ी का युद्ध, और हीराबाड़ी का युद्ध होता है पंद्रह सौ तैंतीस में। किस किस के बीच होता है, एक तरफ तो मालदेव, कौन, मालदेव वर्सेज वर्सेज नागौर का शासक कौन था? दौलत खां। दौलत खां कौन था भाई? दौलत खां। और इसमें क्या होता है, इसमें युद्ध में मालदेव विजय हो जाता है। कौन होता है यहाँ पर विजय? कौन हो जाता है? मालदेव की विजय हो जाती है। ठीक है, उसके पश्चात बात करें तो ये किस पर, मेड़ता के शासक, और ये युद्ध का कारण माना जाता है। इस युद्ध का कारण, युद्ध का कारण क्या था भाई? दरिया जोश हाथी। दरिया जोश हाथी था। दरिया जोश हाथी का मतलब ये दरिया जोश हाथी है जो कहा जाता है कि ये मालदेव जो मेड़ता का था, मेड़ता का शासक का हुआ करता था, मेड़ता के शासक का हुआ करता कहा जाता है। का कहाँ का था? नागौर। नागौर का मालदेव जोधपुर या मारवाड़ का कहाँ का था भाई? मालदेव मारवाड़ का था। ये नागौर का शासक था। के बीच युद्ध होता है, इसमें कौन हो जाता है? मालदेव विजय हो जाता है और इस पर अधिकार कर लेता है। इस युद्ध का कारण माना जाता है दरिया हाथी, और दरिया जो हाथी कहा जाता है कि ये रा, सॉरी रावजीत सिंह का हुआ करता था। रावजीत सिंह से कौन छीन लेता है? इसे नागौर वाला छीन लेता है। नागौर वाला छीन कर कहा जाता है कि इसको मालदेव को ले जाता है, कारण ये युद्ध हो जाता है। मांग करता है, ये मांग नहीं लेकिन इसको देता नहीं है, देना देता नहीं है तो ये युद्ध आमने सामने हाथी इसका था, लेकिन ये इसका ये इसको न देकर कौन मालदेव मांग कर लेता है, इस कारण ये युद्ध हो जाता है। चलिएगा आगे बात करते हैं प्यारे दोस्तों, तो ये बीकानेर के अधिकार को लेकर या बीकानेर के क्षेत्र को लेकर नेक्स्ट बात करते हैं। रावजीत सिंह में मारा गया और कल्याणमल कहाँ चला गया था? शेरशाह सूरी की शरण में चला गया था। अब बात करने जा रहे हैं मालदेव के हुमायूं के साथ संबंध की बात करने के साथ बात कर रहे हैं भाई मालदेव के मालदेव के हुमायूं के साथ संबंध, हुमायूं के साथ संबंध कहाँ पर? इस समय दिल्ली का शासक था। कौन दिल्ली का शासक था? कौन था भाई यहाँ पर? दिल्ली, दिल्ली का शासक था भाई हुमायूं था। हुमायूं कौन हुआ करता था? हुमायूं मुगल बादशाह था। और कहा जाता है कि हुमायूं शासक तो था यहाँ पर, के ऊपर कौन आक्रमण करता है? शेरशाह सूरी आक्रमण कौन कर देता है? शेर शाह सूरी आक्रमण कर देता है। कौन कर देता है? और शेरशाह सूरी आक्रमण कर देने के पश्चात प्यारे दोस्तों यहाँ पर क्या कंडीशन होती है, 1540 में बिलग्राम या कन्नौज के युद्ध में, कौन सा युद्ध होता है इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में युद्ध होता है। कौन सा? बिलग्राम। कौन सा? बिलग्राम या कन्नौज का, कन्नौज का युद्ध, बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध होता है। बिलग्राम या कन्नौज के युद्ध में कौन विजय हो जाता है? इसमें शेरशाह सूरी विजय हो जाता है। कौन विजय हो जाता है? शेरशाह सूरी विजय हो जाता है। तो ये हुमायूं क्या है, इधर उधर भटकने लगता है। हुमायूं कहाँ पर, यहाँ से चलकर आता है, चलकर कहाँ पर, जोगी तीर्थ, कहाँ पर, जोगी तीर्थ, जोगी, जोगी तीर्थ नामक स्थान पर आकर रुकता है। कौन से स्थान पर? जोगी तीर्थ नामक स्थान पर रुकता है। कहाँ पर? ये हुमायूं इससे शेरशाह सूरी से हार जाता है। शेरशाह सूरी से हार जाने के पश्चात किस कब की बात है, पंद्रह सौ चालीस, पंद्रह सौ चालीस में ये बिलग्राम या कन्नौज का युद्ध होता है। इस युद्ध में हुमायूं दिल्ली का बादशाह है और वहां से हार जाता है। बाबर के बाद हुमायूं बनता है। हुमायूं बनने के पश्चात प्यारे दोस्तों क्या कंडीशन होती है कि जोगी तीर्थ नामक स्थान पर आकर रुकता है। कहाँ पर रुकता है भाई? जोगी तीर्थ नामक स्थान पर आकर रुकता है, जो मारवाड़ में ही पड़ता है, वैसे पाली के आसपास पड़ता है। यहाँ पर आकर रुकता है और यहाँ पर रुकने के साथ ये मालदेव के पास, इधर मारवाड़ का शासक कौन है भाई? मालदेव। मालदेव कहाँ का शासक है भाई? मारवाड़ का। ये कहाँ का? मारवाड़ का। मारवाड़ का शासक कौन है? मालदेव। और मारवाड़ के शासक मालदेव के पास किसको भेजता है ये? अपने किसको भेजता है भाई? अपने यहां से बैठकर क्या करता है, अपने तीन दूत भेजता है। क्या भेजता है? दूत भेजता है या राजदूत, तो कहें राजदूत भेजता है, इससे मित्रता बढ़ाने के लिए। हुमायूं शेरशाह सूरी से पराजित होने के पश्चात इधर उधर भटक रहा था। इसी भटकाव काल के दौरान जो दिल्ली का बादशाह था हुमायूं, इसी भटकाव काल के दौरान ये मारवाड़ से निकलकर जाता है, जोगी तीर्थ स्थान पर रुकता है। जोगी तीर्थ स्थान पर रुकने के बाद यहाँ पर रुककर अपने तीन दूत किसके पास भेजता है? मालदेव के पास भेजता है सैनिक सहायता के लिए। कौन कौन भेजता है? एक तो रायमल सोनी, अतका खां और कहा जाता है कि एक और भेजता है जिसका नाम था मंसूद, ठीक है, मंसूद या ठीक है, तीनों को भेजता है। और तीनों को भेजने के पश्चात किसके पास? मालदेव के पास ये जाते हैं, मालदेव से बातचीत करते हैं। तो किस किस को भेजता है? ये अपने दूत भेजता है। राज, राजदूत किस किस को भेजता है? एक तो दो और तीन। तीन कौन? राम।
ये तीन दूत भेजते हैं। और तीन दूत कौन कौन से? राम, रायमल सोनी, रायमल सोनी, अतका खां, अतका हाँ, और मीर सम्मद, मीर सम्मद। ये तीन दूत का किसके पास आते हैं? ये तीन राजदूत किसके पास आते हैं भाई? ये आते हैं मालदेव के पास। मालदेव के पास आते हैं। और मालदेव के पास कौन भेजता है इसे? हुमायूं। कौन भेजता है? यहाँ पर हुमायूं रुका हुआ है। कौन रुका हुआ है यहाँ पर? हुमायूं। हुमायूं यहाँ पर रुका हुआ है। हुमायूं वहां से भागकर यहाँ आ गया है जोगी तीर्थ नामक स्थान पर, और यहाँ पर इस इसको सैनिक सहायता मांगने के लिए भेजता है। अब ये बातचीत करते हैं, क्या करते हैं? बातचीत करते हैं। किससे बातचीत करते हैं भाई? मालदेव से बातचीत करते हैं। मालदेव से बातचीत करते हैं कि मालदेव भाई बात ऐसी है कि हुमायूं कौन? हुमायूं दिल्ली का बादशाह है भाई। हुमायूं को पराजित कर दिया, किसने कर दिया? कि शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी कौन? शेरशाह सूरी कौन? कि शेरशाह सूरी अफगान से आया है, अफगानी शासक है वैसे तो, लेकिन बिहार में रहा करता था, बिहार पर अधिकार क्षेत्र हुआ करता था इसका। ये बिहार से आया हुआ है और इसने के ऊपर आक्रमण किया है कि माल शेरशाह सूरी हुमायूं को पराजित कर दिया है। और हुमायूं को पराजित कर देने के पश्चात फिर क्या किया? दिल्ली पर अधिकार कर लिया। तो अब बात ऐसी है कि हमें सैनिक सहायता चाहिए, सैनिक सहायता चाहिए, ठीक है, कह देना उससे कि हम तैयार हैं कि सैनिक सहायता देने के, कम से कम बीस हजार सैनिक, कि बीस हजार सैनिक सहायता हम देने के लिए तैयार हैं, पर जब भी जाए एक मिस कॉल कर देना, पता जब भी पता चले कि भाई मेरे को पता तो चले कि कब आक्रमण करना है, जब भी शेरशाह सूरी आपके ऊपर आक्रमण करे एक मिस कॉल जरूर कर देना, तो पता तो चल जाए मेरे को ये भाई कर देंगे, बात ऐसी है। तो ये जाते हैं वापस किसके पास? वापस यहाँ से आने के पश्चात इससे मिलके मालदेव के पास मिलके मिल मिला के कहाँ जाते हैं? वापस जाते, वापस कहाँ पर पहुँचते पास पहुँचते ये किसके पास पहुँचते हैं? ये वापस पहुँचते हैं, वापस हुमायूं के पास पहुँचते हैं कि हुमायूं की कि हमें रुकेंगे कहाँ, रुक, रुकना आपको है तो रुकना है तो आप बीकानेर चले जाइए। बीकानेर अभी ताज़ा ताज़ा जीता है अपने, चालीस में जीता है, चालीस में जीता ही था, भटका भटकता भटकता चालीस में तो ये हार ही गया था, चालीस के बाद इकतालीस के बाद ही इकतालीस के आसपास ही ये पहुंचा होगा, ठीक है। कोई इसकी तिथि फिक्स नहीं मिलती भाई। चालीस में तो यहाँ से हार गया था, हार जाने के बाद इसने इकतालीस में था, अभी बीकानेर को जीता था और कुप्पा को दे दिया था बीकानेर, और कुप्पा को दे दिया तो कहा जाता है कि उसी दौरान अब क्या कंडीशन? कंडीशन ये होती कि भाई कि मालदेव आएगा, सॉरी हुमायूं आएगा, दे देंगे बीस हजार की सैनिक सहायता, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ये वापस जाकर ये तीनों दूत किससे मिलते हैं? हुमायूं से जाकर मिलते हैं। हुमायूं से जाकर मिलने के पश्चात बातचीत करते हैं, भाई हुमायूं ने हारी भर ली, ठीक है, हाँ कर लिया, दे देंगे कि सैनिक सहायता, और हम कहाँ रुकेंगे? बीकानेर चलो कि वहाँ पर अपन को कूपा मिलेगा, और कूपा वहाँ का प्रशासक नियुक्त किया है और वहाँ पर खाने पीने की सब रसद सामग्री वगैरह सब तैयार है, वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं, चल चलेंगे। लेकिन पर बात एक ऐसी है, जिस समय हम उससे मिलने गए थे उस समय कुछ व्यक्ति और आए थे मिलने के लिए, और वो कौन थे? वो शेरशाह सूरी के दूत थे। इधर से तो हुमायूं के तो हम गए थे, लेकिन शेरशाह सूरी अलग आए थे। बात है, उन्होंने क्या कहा कि मालदेव से कहा क्या बातचीत क्या की, कहा, क्या पता भैया, उसका हमें क्या पता कि उससे अलग कमरे में मुलाकात की और हमसे अलग कमरे में मुलाकात की। फिर किस किसका दिमाग लगाया जाए? इसका लाइब्रेरियन हुआ करता था मुल्ला सुर्ख। कौन हुआ करता था भाई? मुल्ला सुर्ख इसका लाइब्रेरियन हुआ करता था। हुमायूं बहुत पढ़ाकू व्यक्ति था, लाइब्रेरी साथ ही रखता था और लाइब्रेरियन था इसका मुल्ला सुर्ख। गुरुजी इधर आओ, की बात यह है, इधर से तो अपने दूत गए और उधर से शेरशाह सूरी के दूत आए, किसके पास? मालदेव के पास। दोनों आए। अब ये तो मिलकर आ गए, इनकी तो बातें हमने सुन ली। अब इनके द्वारा क्या कहा गया होगा, यानी कि ये जो दूत आए शेरशाह सूरी के, ये इससे क्या कह कर क्या कह कर गए हैं? मालदेव आएगा, जैसे ही आएगा तो बंदी बनाकर बंदी बनाकर आपको हवाले कर देंगे और आप मार देना उसको, इसको शेरशाह हुमायूं को मार देना। हुमायूं आएगा, हुमायूं आते ही मालदेव उस हुमायूं को बंदी बना लेगा और हुमायूं को आपके हवाले कर देगा। ये बातें हुई। कहा जाता है इस मुल्ला सुर्ख के कहने पर ये अविश्वास कर लेता है। किसके ऊपर? हुमायूं मालदेव के ऊपर अविश्वास कर लेता है। अविश्वास करने के पश्चात ये यहाँ से हुमायूं कहाँ से जोगी तीर्थ से निकल जाता है, कहाँ चला जाता है भाई? ये ये चला जाता है, कहाँ चला जाता है भाई? ये पाकिस्तान वाले कहाँ पर? अमरकोट चला जाता है। कहाँ चला जाता है? अमरकोट। कहाँ चला जाता है? अमरकोट पाकिस्तान चला जाता है। अमरकोट पाकिस्तान कहाँ पर पड़ता है? ये पाकिस्तान में पड़ता है। अमरकोट पाकिस्तान जाकर यहाँ पर जो राजा था पर दोस्तों, यहाँ पर कहा जाता है राजा वीरसाल। कौन था यहाँ का राजा? वीरसाल था। और राजा वीरसाल के यहाँ जाकर ये शरण लेते हैं। यहाँ राजा वीरसाल, राजा वीरसाल, वीर साल के यहाँ पहुंचता है ये। यहाँ पर किसके कहने पर? मुल्ला सुर्ख के कहने पर। किसके कहने पर भाई? इसका जो लाइब्रेरियन था, लाइब्रेरियन।
लाइब्रेरियन था। कौन था? मुल्ला सुर्ख। कौन था भाई? मुल्ला सुर्ख। ये मुल्ला सुर्ख लाइब्रेरियन था और इस मुल्ला सुर्ख के कहने पर ये यहाँ से निकल जाता है और कहा जाता है कि मित्रता का अवसर खो देता था। राजपूत मित्रता यानी कि मारवाड़ के साथ मित्रता का अवसर खो देता है। कौन? हुमायूं। और यहाँ से निकल कहाँ चला जाता है? अमरकोट पाकिस्तान चला जाता है और पाकिस्तान चला जाने के पश्चात राजा वीरसाल के यहाँ शरण लेता है। शरण लेने के पश्चात यहीं पर अकबर का जन्म होता है। अकबर का 15 अक्टूबर 1542 को अकबर का जन्म यहीं पर होता है। इसे विवाह हो जाता है, इसका इसका विवाह हो जाता है भाई अमरकोट के जो शासक थे, इसका विवाह हो जाता है। भागते भागते विवाह हो गया, भागते भागते कहा जाता है कि ये हुमायूं इधर चला जाता है। अब कंडीशन क्या होती है प्यारे दोस्तों, अब इसके साथ दो दूत आए हुए थे, दो व्यक्ति आए हुए थे। किसके साथ भाई? शेरशाह सूरी की। अब ये तो मुल्ला सुर्खी के कहने पर ये तो चला ही गया, किधर चला गया। अब क्या होता है, गिरी सामेल का युद्ध। कौन सा? गिरी पांच जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस किस किस में मध्य होता है भाई? ये गिरी शामेल का युद्ध होता है। मालदेव वर्सेज शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी का साथ देता है अपने, कौन कौन देता है? एक तो वीरमदेव, ये कहाँ का? मेड़ता का। और कौन था इसका साथ देने के लिए? कल्याणमल। कल्याणमल ये कहाँ का था? बीकानेर का, राव जैतसी का पुत्र। ये इसके साथ साथ चले गए थे वहां पर। और इधर से मालदेव है। मालदेव को अब आपको पता है कि मालदेव बात ये है कि आक्रमण करेंगे और आक्रमण करने के लिए ये दोनों उकसाए रहे थे काफ़ी टाइम से। शेरशाह सूरी से बार बार कह रहे थे वीरमदेव कि आप आक्रमण करो, नहीं तो आपके ऊपर ये आक्रमण कर देगा, वो बहुत खतरनाक आदमी है, ऐसा आदमी है, वैसा आदमी है। तो इन्होंने एक बार तो ध्यान नहीं दिया, मेरा दुश्मनी नहीं है, मैं क्यों आक्रमण करूं। शेरशाह सूरी ने कहा कि मैं क्यों आक्रमण करूं, कि मेरी दुश्मनी नहीं है तो मैं क्यों आक्रमण करूं। तो कहा जाता है कई बार तो इन्होंने टाल दिया, लेकिन अवसर यह आ जाता है।
कि अब क्या होता है कि होता यह है प्यारे दोस्तों कि इसके पास तो ये पूछता है कि चलो कि आक्रमण कर देते हैं, साम्राज्य विस्तार कर लेते हैं, साम्राज्य विस्तार करने के लिए आक्रमण कर देते हैं कि भाई कर दो। तो बात ऐसी है कि इसके पास कितनी सेना है, तीस चालीस हजार सेना है। किसके पास? इन दोनों से पूछा गया, वीरमदेव और किससे, वीरमदेव और किससे पूछा गया, वीरमदेव और कल्याणमल से पूछा गया कि कितनी सेना है उसके पास, ये की तीस चालीस हजार। तो कहा जाता है ये शेरशाह सूरी साठ हजार सेना का आदेश देता है कि साठ हजार सेना तैयार करो, जस्ट दुगनी। जब साठ हजार सेना ये तैयार कर लेता है और इधर इसके साथ इसके पास मानी जाती है कि एक लाख बीस हजार सेना थी, एक लाख बीस हजार सेना थी, कितनी, एक लाख हजार सेना थी भैया मालदेव के पास, ऐसी बात थी। ठीक है, तो इधर से इसका कि भाई मालदेव जी आप आक्रमण करने जा रहे हैं, इधर से कौन आ जाता है, कूपा आ जाता है। सेनापति कौन आ जाता है, कूपा का सेनापति कूपा आ जाता है। इधर ऐसा करो कि यहाँ कहाँ आक्रमण करो, कूपा आ जाता है कि मैं नहीं आऊं और तो आप शेरशाह सूरी के ऊपर आक्रमण करने जा रहे हो, तो बीकानेर से कूपा आ जाता है। एक तो कौन आ जाता है इसका सेनापति, कूपा। और कहाँ आक्रमण करोगे, उधर से थोड़ी देर बाद हुई और उधर से कौन आ जाता है, जेता आ जाता है। जेतारण पाली के पास करना, उधर खूब लंबे चौड़ी जगह, खूब कटना खूब मरना की, खूब कटना खूब मरना की, अपने पास खूब लंबी चौड़ी जगह है। ठीक है भाई, कहा जाता है कि जेतारण के पास अपन पाली के पास युद्ध करें, तो ये जेता आ जाता है। कूपा और जेता दोनों सेनापति, इसके प्रधान सेनापति थे भाई, ये दोनों दोनों आ जाते हैं और दोनों मिलते हैं कि कहाँ करना है युद्ध, तो जेतारण पाली चलिए, मैं सब देख रेख कर लूंगा, सूरी सेना की व्यवस्था मैं करूंगा, ये जेता कहता है। ठीक है, जेता कहता है। और कहा जाता है दोनों सेना आमने सामने हो जाती है। आमने सामने हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों कहा जाता है कि ये जो सेना है शेरशाह सूरी की सेना यहाँ पर आ जाती है, बाबरा नामक स्थान पर रुकती है। कहाँ पर? शेरशाह सूरी की सेना बाबरा नामक स्थान पर रुकती है और बाबरा नामक स्थान पर रुकने के पश्चात ये पाली के पास ही पड़ता है, वहां से कुछ दूरी पर ही रुक जाती है। रुक जाने के पश्चात जब उसको पता लगता है कि इसके पास तो एक लाख बीस हजार सेना है, पर तीस चालीस हजार की सेना के चक्कर में थे शेरशाह सूरी को पता लगता है कि एक लाख बीस हजार सेना है, ये तो मारेगा अपन को, भून भून खाएगा साला, और ये तो राजपूत हैं और बहुत बुरी तरह मारते हैं। कहा जाता है प्यारे दोस्तों, तो अब क्या कंडीशन, ने फूट डालने की कोशिश डाल चली किसने, सूरी ने और शेरशाह ने। कहा जाता है कि यहाँ से चार पांच व्यक्तियों को बुलाया, उनको व्यापारी बनाया, व्यापारी बनाने के साथ ही दो पत्र उनको दे दिए और दो तीन पत्र देने के साथ कि आप ऐसा करो, व्यापार का भेष धारण करो और व्यापारी बनकर इसकी सेना में चले जाओ और ये अस्त्र शस्त्र बेच कर आओ।
अस्त्र शस्त्र बेच कर आओ। तो ये मालदेव के पास पहुंचते हैं कि भाई ये तलवारें हैं, बढ़िया अच्छी अच्छी तलवारें हैं, अच्छे अच्छे हथियार हैं, ये ले लो। मालदेव देखता है कि कौन आए थे, ये व्यापारी का वेश धारण करके इसकी शेरशाह सूरी की सेना, ठीक है। तो कहा जाता है कि ये एक पत्र तो किसके पास डालते हैं, मालदेव के पास डालते हैं। इससे पहले ये कहाँ गए थे, ये कुपा और जेता के टेंट में गए थे, वहां पर भी उनसे व्यापार करने के लिए का, व्यापार की बात करें, तलवारें बेचे, तो एक एक पत्र उनके पास डाल दिया। उनके पास डाला जिस पत्र में तो ये लिखा हुआ था, उनके पास डाला जिस पत्र में तो ये लिखा हुआ था कि मालदेव इस युद्ध को जीतने के पश्चात कुपा और जेता को मार देगा, मार देने के पश्चात बीकानेर और जेतारण पर अधिकार कर लेगा, ठीक है। उनके पास जो कुपा और जेता के पास जो पत्र पहुंचे उनके पास तो ये था, और मालदेव के पास जो पत्र पहुंचा उसमें लिखा हुआ था कि कुपा और जेता इस युद्ध में विजय होने के पश्चात आपको मार देंगे और मारवाड़ से निष्कासित कर देंगे। इस प्रकार के उल्टे सीधे पत्र मिले तो कहा जाता है कि मालदेव कानों का कच्चा था, मालदेव कानों का कच्चा था, इसने अविश्वास कर लिया। और उस नीचे लिखा था कि दोनों के पास दस दस हजार रुपए भी पहुंचा दिए गए हैं शेरशाह सूरी ने। कहा जाए कि इसकी टेंटों की तलाशी लो रहे दोनों की, कुपा और जेता की। कहा जाता है कि वहां पर दस दस हजार रुपए मिले, क्योंकि वो व्यापारी आए थे तो दोनों थैले रख के आ गए थे वहां पर। कहा जाता है दोनों के पास दस दस हजार रुपए मिले और इससे क्या है, मालदेव का पुख्ता प्रमाण हो जाता है। एक बार तो अविश्वास भी कर देता, लेकिन जब पैसे मिल गए तो एक बार विश्वास उसके दिल में बैठ जाता है और अपनी पूरी सेना को लेकर मालदेव कहा जाता है कहाँ चला जाता है, वापस जोधपुर चला जाता है। कहाँ चला जाता है ये, वापस यहाँ से जोधपुर चला, कहाँ चला जाता है भाई, जोधपुर चला जाता है। और जोधपुर चला जाने के पश्चात ये कूपा जेता के पास मात्र बारह हजार सेना, दोनों के मिलाकर कितनी, बारह हजार सेना कितनी सेना थी भाई, बारह हजार सेना थी, उधर साठ हजार सेना। अब कहा जाता है कि ये मालदेव युद्ध से पहले ही निकल जाता है। दूसरे दिन दोनों के बीच में भयंकर युद्ध होता है। भयंकर युद्ध होने के पश्चात कहा जाता है कि मालदेव के बारह हजार सैनिक लगभग इसके तीस हजार सैनिकों को काट देते हैं। शेरशाह सूरी के हजार सैनिकों को काट देते हैं, मौत के घाट उतार देते हैं और शेरशाह सूरी के कितने टिका देते हैं शाम के पांच बजे। शाम के पांच बजे तक इसकी पूरी सेना को दस्त नष्ट तेस नष्ट कर देते हैं। कौन, दोनों कुप्पा और जेता, और इसकी सेना बारह हजार सेना थी कि हम इसी युद्ध में, ये मालदेव कहता है इनसे आप भी वापस चलिए कि आप भी वापस चलिए कि हम नहीं जाएंगे, आपने हमारे ऊपर लांछन लगाया है, इस लांछन को, इस पाप को, इस झूठ को धोएंगे और इस युद्ध में वीरगति प्राप्त होंगे, हम युद्ध करके आएंगे। ऐसे वीर योद्धा जिसने कहा जाता है कि लगभग पांच बजे लगभग इसकी तीस हजार सेना को काट दिया, तीस से अट्ठाईस हजार सेना को काट देते हैं। दोस्तों अब मालदेव कांपने लगा, ये शेरशाह सूरी का दिमाग खराब हो जाने लगता है। तो कहा जाता है ये युद्ध के बीच में क्या, युद्ध के बीच में नमाज अदा करने लग जाता है, पाँच बजे या पाँच साढ़े पाँच बजे के टाइम पे नमाज अदा करने लग जाता है युद्ध के मैदान में। तो युद्ध के मैदान में जब नमाज अदा करता है तो धर्म का रक्षा करते हुए कहा जाता है कुप्पा और जेता इस युद्ध को रोक देते हैं, विराम दे देते हैं। इसी समय कहा जाता है इसका जलाल खां जिलानी, कौन आता है? जलाल, जलाल खां जिलानी, जलाल खां जिलानी एक बड़ी सेना के साथ आ जाता है, बड़ी सेना के साथ आता है प्यारे दोस्तों, और प्रेस सेना थी इसकी नई सेना लेकर आता है और इस सेना के ऊपर आक्रमण कर देता है। अंत में शेरशाह सूरी में क्या हो जाता है, शेरशाह सूरी क्या हो जाती है, विजय हो जाती है। और विजय हो जाने के पश्चात प्यारे दोस्तों विजय हो जाती है, इस युद्ध में शेरशाह सूरी की विजय हो जाती है। विजय हो जाने के पश्चात ये शेरशाह सूरी कहता है, कौन? शेरशाह सूरी कहता है कि, कहता है शेरशाह सूरी, शेरशाह कहता है कि मैंने मुट्ठी भर बाजरे के लिए, मुट्ठी भर बाजरे के लिए पूरे हिंदुस्तान की बादशाहत खो दी होती, पूरे हिंदुस्तान की बादशाहत ये ऐसा कौन कहता है? शेरशाह सूरी कहता है इस युद्ध में विजय के पश्चात कि मारवाड़ को क्या बताया, मुट्ठी भर बाजरा, एक मुट्ठी बाजरे के समान बताया मारवाड़ को, मैंने पूरे हिंदुस्तान की बादशाहत खो दी होती, हर मालदेव रुक जाता तो मालदेव की सेना रुक जाती तो ये तो पराजित होना निश्चित था भाई कि इतनी बड़ी सेना के सामने इतनी सेना, साठ हजार सेना कहाँ टिक पाती। और अगर ये जलाल खां जिलानी इसकी धर्म की रक्षा की, अल्लाह ताला ने इसकी रक्षा की और उसी समय किसको भेज दिया, युद्ध के बीच में चलते हुए युद्ध में जलाल खां जिलानी को इसका साथ देने के लिए भेज दिया और इसकी सहायता से ये विजय प्राप्त हो जाता है। कुप्पा और जेता इस युद्ध में वीर गति को प्राप्त होते हैं। कुप्पा और जेता इस युद्ध में क्या होते हैं, ये दोनों वीर गति को प्राप्त होते हैं, वीर गति को प्राप्त होते हैं प्यारे दोस्तों, जो मालदेव के प्रधान सेनापति।
ठीक है, मालदेव के प्रधान सेनापति माने जाते हैं। अब इस युद्ध में शेरशाह सूरी की विजय हो जाती है और इस युद्ध में विजय हो जाने के पश्चात कि मालदेव ये शेरशाह सूरी जोधपुर पर अधिकार कर लेता है और जोधपुर पर अधिकार कर लेने के पश्चात ये मालदेव जोधपुर से कहाँ चला जाता है? सिवाना चला जाता है। कहाँ चला जाता है भाई? सिवाना चला जाता है। और यहाँ पर मालदेव सॉरी जो शेरशाह सूरी है जोधपुर में ईसा खां और ख्वास खां को नियुक्त कर देता है। यहाँ का प्रशासक किसको नियुक्त कर देता है? शेरशाह सूरी जोधपुर का प्रशासक ईसा खां और ख्वास खां को नियुक्त कर देता है। और बाद में कहा जाता है कि मालदेव की मृत्यु 1545 में कहाँ पर एमपी में हो जाती है। एमपी में कहा जाता है कि एमपी में इसकी बारूद के कारण, बारूद फट जाने के कारण मृत्यु हो जाती है 1545 में इसकी शेरशाह सूरी की मृत्यु हो जाती है। शेरशाह सूरी की मृत्यु हो जाने के पश्चात मालदेव पुनः जोधपुर पर अधिकार कर लेता है और ख्वास खां और ईसा खां को यहाँ से भगा देता है और पुनः मालदेव इस अधिकार करने में क्या होता है, सफल हो जाता है। प्यारे दोस्तों याद रखना, ठीक है। आज के लिए इतना ही काफी। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट जुनून और जोश के साथ। प्यारे दोस्तों कुछ चीज़ें और भी मालदेव के बारे में बची बारे में हम नेक्स्ट क्लास में जिक्र करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।